window AC का थर्मोस्टेट, आप ये देख सकते हैं window AC का थर्मोस्टेट काम कैसे करता है और कौन से एसी में कुछ window AC ऐसे होते हैं जिसमें थर्मोस्टेट लगा होता है, कुछ window AC ऐसे होते हैं जिसमें सेंसर लगा होता है। कौन से window AC में सेंसर लगा होता है, कौन से window AC में थर्मोस्टेट लगा होता है, आज कंप्लीट इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं और किस तरह से काम करता है। वीडियो को एक भी पॉइंट मिस नहीं करना है। तो चलिए टॉपिक की बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारी वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लें, ताकि ऐसे ही वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो हम बात करते हैं थर्मोस्टेट किस तरह से काम करता है, और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि कौन से एसी में थर्मोस्टेट लगा होता है और कौन से एसी में, कौन से window AC में थर्मोस्टेट नहीं बल्कि सेंसर लगा होता है। तो कुछ ऐसे window AC होते हैं जो पहले के पुराने पुराने ओल्ड मॉडल के जो एयर कंडीशनर आते थे विंडो, जिसमें पीसीबी नहीं लगा होता था, पीसीबी नहीं लगता था, उसमें डायरेक्ट कैपेसिटर के साथ में कंप्रेसर को सप्लाई और ब्लोअर मोटर को सप्लाई दी जाती थी। पीसीबी उसमें नहीं लगता था, यानी कि रिमोट उसमें काम नहीं करता था। उसमें जो बटन का पैनल होता है, जो आप देख सकते हैं ये बटन का जो पैनल होता है ना पीसीबी के ऊपर, वो पैनल नहीं होता था, उसमें सिलेक्टर स्विच होता था। थर्मोस्टेट का एक सिलेक्टर होता था और एक जो हमारा मोटर को सिलेक्ट करने के लिए हाई मीडियम लो और कंप्रेसर सिलेक्ट करने के लिए सिलेक्टर स्विच लगा होता था, उसमें पीसीबी नहीं लगता था, उसमें थर्मोस्टेट लगता था। तो अब देखिए थर्मोस्टेट क्यों लगता था उसमें, क्योंकि उसमें ना ये जो पीसीबी लगा होता है जिस window AC में, शायद कंफ्यूज हो रहे होंगे लेकिन मैं आपको अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, अगर थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो समझ पाएंगे अच्छे से। जिसमें पीसीबी लगा होता है उसमें जो पीसीबी के अंदर छोटे-छोटे कंपोनेंट लगे होते हैं जो कि ऑटोमेटिक काम करते हैं, ऑटोमेटिक काम करते हैं, इसलिए उसमें सेंसर का जगह दिया जाता है, उसमें थर्मोस्टेट नहीं दिया जाता है। ऑटोमेटिकली काम करने के लिए उसमें सेंसर लगाए जाते हैं। लेकिन जो, जो इसमें ओल्ड मॉडल के विंडो एयर कंडीशनर थे उसमें जिसमें सिलेक्टर स्विच और थर्मोस्टेट लगाया जाता है, उसमें मैनुअली सिलेक्ट करना पड़ता है, ऑटोमेटिक सिलेक्ट नहीं होता है उसमें। आप इसमें क्या होता है कि ऑटोमेटिक आप रिमोट से दूर से ही बैठ करके आप उसे टेम्परेचर को अप डाउन कर सकते हैं, फ़ैन मोटर को आप हाई मीडियम लो पर कर सकते हैं, कंप्रेसर को ऑन कर सकते हैं, कंप्रेसर को ऑफ कर सकते हैं दूर बैठकर रिमोट से ही, क्योंकि ऑटोमेटिकली उसमें सिस्टम दिया गया है, इसलिए उसमें पीसीबी लगा है। इसमें क्या होता है कि जो ओल्ड मॉडल के इसमें थर्मोस्टेट आपको अगर टेम्परेचर डाउन करना है, टेम्परेचर हाई करना है, या फिर फ़ैन लो करना है, मीडियम करना है, या फिर फ़ैन हाई करना है, तो आपको मैनुअली जा कर के करना पड़ेगा।
तो ये डिफरेंस होता है। तो उसमें जब मैनुअली करना पड़ता है तो उसमें थर्मोस्टेट दिए जाते हैं, उसकी वायरिंग इस तरह से की जाती है, थर्मोस्टेट से लेकर के और सिलेक्टर स्विच से लेकर के और डायरेक्ट कैपेसिटर से होकर के कंप्रेसर में चला जाता है, सप्लाई फ़ैन मोटर में चला जाता है। कंप्लीट वायरिंग मैं बता रखा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके उस वीडियो को देखिए और सीखिए। इस वीडियो में मैं नहीं बताऊँगा कि वायरिंग उसकी कैसे की जाती है, वीडियो में बताऊँगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ये तो हो गया हमारा नॉर्मल जो कि मैनुअली हमें करना पड़ता है, थर्मोस्टेट लगा होता है, इस तरह से काम करता है। लास्ट में दोनों को मैं बताऊंगा सेंसर और थर्मोस्टेट काम कैसे करते हैं, अभी नहीं बताऊंगा मैं। अभी दोनों में कंपैरिजन में कर दूं कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है और कौन से एसी में थर्मोस्टेट लगा होता है और कौन से एसी में सेंसर लगा होता है। थर्मोस्टेट का तो हो गया हमारा एयर कंडीशनर। अब हम बात करते हैं कि जिसमें सेंसर लगा होता है। अब सेंसर भी उसी तरह से होता है, इसमें पीसीबी लगी होती है, मैं पहले भी बता चुका हूँ, थोड़ा सा मैं क्लियर कर दूँ। इसमें पीसीबी लगी होती है, इस एसी में जो नए मॉडल आ रहे हैं सब में पीसीबी लगी होती है और ऊपर पैनल लगा होता है जो कि आप फिंगर से भी उसे आप मैनुअली कर सकते हैं, लेकिन आपको घुमाने की ज़रूरत नहीं है इसमें, क्योंकि इसमें पीसीबी लगी है, ऑटोमेटिक हो जाता है ये। आप बटन प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक ये काम करने लगेगा, जिस पे चाहे आप फ़ैन मोटर चेंज कर रहे हो, फ़ैन स्पीड चेंज कर रहे हो, या फिर कंप्रेसर ऑन कर रहे हो, ऑफ कर रहे हो, या फिर आप टेम्परेचर अप डाउन कर रहे हो, तो ऑटोमेटिक ये इसमें छोटा सा डिस्प्ले भी होता है। अगर आप रिमोट से भी करना चाहते हैं तो दूर बैठ करके आप रिमोट से भी कर सकते हैं। ये दोनों में डिफरेंस होता है कि अब हम बात करते हैं कि थर्मोस्टेट किस तरह से काम करता है और सेंसर किस तरह से काम करता है। तो दोनों को का, दोनों का काम करने का तरीका सेम होता है। कैसे? थर्मोस्टेट क्या करता है कि उसमें एक उसके टेल में एक लंबा सा टेल होता है, वो तो सेंसर का भी टेल होता है और थर्मोस्टेट का भी टेक हो, टे, टेल होता है, जो कि कूलिंग कॉयल के ऊपर अटैच होता है। अब कूलिंग कॉयल के ऊपर अटैच क्यों होता है ये भी समझ लीजिए, क्योंकि होता क्या है कि थर्मोस्टेट की पहले बात की जाए, थर्मोस्टेट में एक गैस होता है उसमें, जो कि क्या होता है कि जब कूलिंग यानी कि जब एसी चल रहा होता है, कूलिंग कॉयल में कूलिंग कॉयल में ठंडक होती है, रूम में ठंडक होती है, तो रूम में ठंडक जो होती है उसी ठंडक के स्पर्श में आकर के कूलिंग जो कूलिंग कॉयल के ऊपर टेल लगा हुआ है, टेल भी ठंडा होता है और टे, टेल में जो गैस है ना, वो गैस सिकुड़ता है, और जब सिकुड़ता है तो क्या होता है कि उसमें थर्मोस्टेट में डायफ्राम लगा होता है। डायफ्राम इस तरह से होता है, वो भी सिकुड़ने लगता है डायफ्राम। जब गैस सिकुड़ता है तो उसी के साथ में डायफ्राम भी सिकुड़ने लगता है। अब सिकुड़ने लगता है तो क्या होता है कि उसकी सप्लाई कैसे दी जाती है, थोड़ा सा समझ लीजिए कि एक इनपुट एक आउटपुट, दो सप्लाई, दो उसमें पिन होते हैं थर्मोस्टेट में। एक इनपुट सप्लाई चाहे न्यूट्रल या फिर फेस, एक देते हैं और दूसरी दूसरी तरफ से निकाल लेते हैं, ले जा कर के कंप्रेसर के कॉमन पे दे देते हैं। अब बताइए कि कंप्रेसर का कॉमन अगर सप्लाई कट जाए तो कंप्रेसर बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब वो डायफ्राम सिकुड़ता है तो वहाँ पर पिन, ऐसे छोटा सा पिन होता है, ऐसे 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 चिपका हुआ होता है, तब तक कंप्रेसर चल रहा होता है। जब वो सिकुड़ता है तो इस तरह से खींचता है, खींचता है, खींचता है, ऐसे खींचता है, इस तरह दूर हो जाता है तो क्या होता है कि कंप्रेसर बंद हो जाता है, यानी कि सप्लाई, कॉमन की सप्लाई कट जाती है। तो वहाँ पर क्या होता है कि कंप्रेसर बंद हो गया। फिर से जब रूम में गर्मी होती है, यानी कि जो उसमें डायफ्राम, जो उसमें तेल में गैस पड़ा हुआ वो भी फैलने लगता है गर्मी की वजह से। पहले तो सिकुड़ा है ठंडी की वजह से, अब गर्मी की वजह से रूम में जब गर्मी होने लगेगी तो वो गैस फैलेगा। फिर से जब फैलेगा तो डायफ्राम को इस तरह से जा कर के ऐसे चिपका देगा, चिपका देगा तो ऑटोमेटिक फिर कंप्रेसर ऑन हो जाएगा। जिस टेम्परेचर पर आप सेट करेंगे रूम में, उतनी टेम्परेचर जब मेंटेन हो जाएगा रूम में, उसके बाद वो कंप्रेसर को बंद कर देता है। ये तो हो गया थर्मोस्टेट के काम करने का तरीका। अब इसी तरह से सेम काम करता है उसमें जो सेंसर लगा हुआ है, सेंसर में भी वही वही होता है कि सेंसर जब ठंडक के स्पर्श में आकर के ठंडा होता है तो वो सिग्नल भेजता है, वो सिकुड़ता नहीं है, उसमें डायफ्राम नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता, ऑटोमेटिक वो काम करता है। उस उस सिग्नल भेजता है पीसीबी को, पीसीबी सिग्नल भेजता है रिले को, छोटे छोटे सारे कंपोनेंट लगे होते हैं ऑटोमेटिक काम करने के लिए। तो सिग्नल भेजता है, उसके बाद रिले को सिग्नल पहुंचता है। तो रिले में क्या होता है, रिले में इस तरह से दो पॉइंट होते हैं, तो एक पॉइंट में जैसे थर्मोस्टेट में होता है उसी तरह से रिले में भी पॉइंट होता है। एक इनपुट होता है, एक आउटपुट होता है। इनपुट में हम सप्लाई देते हैं कॉमन की और वहाँ से निकाल करके हम कंप्रेसर के कॉमन में दे देते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है कि वो रिले भी, रिले में भी पॉइंट होता है, ऐसे वो छोड़ देता है पॉइंट, कंप्रेसर बंद हो गया। फिर रूम में गर्मी होता है तो सेंसर सेंसर को पता लगता है कि रूम में गर्मी होने लगा, उसके बाद सिग्नल भेजता है। फिर वो क्या होता है कि रिले का पॉइंट इस तरह से चिपक जाता है और कंप्रेसर फिर से ऑन हो जाता है, कंप्रेसर चलता रहा। इसलिए इस तरह से ऑटोमेटिक काम करता रहता है, अगर थर्मोस्टेट है तो भी, अगर सेंसर है तो भी, दोनों एक समान काम करते हैं। तो इस तरह से मुझे लगता है कि वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जितने भी वीडियो मैं बनाऊँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।